Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का प्रीलिम बूस्टर न्यूज डिस्कशन में। आज है 30 अक्टूबर 2021। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा first article financial action task force यानी कि FATF के बारे में है। जानेंगे क्या होता है FATF, उसके पहले कॉन्टेक्स्ट समझते हैं। पाकिस्तान लगातार ग्रे लिस्ट में बना रहेगा, ऐसा हाल ही में FATF ने क्लियर किया। पाकिस्तान लगातार UN designated terrorist को पनाह देता रहा है, जिसमें इंडिया में मोस्ट वांटेड हाफिज सईद और मसूद अजहर भी शामिल है। एज ऑफ 2019 नॉर्थ कोरिया और ईरान को ब्लैक लिस्ट किया गया है FATF के द्वारा। इस लिहाज से FATF की दो लिस्ट हो गई, एक तो ब्लैक लिस्ट और दूसरी ग्रे लिस्ट। हाल ही में तीन देशों को ग्रे लिस्ट में डाला गया है, 2000 जॉर्डन, माली और टर्की। इसमें सबसे ज्यादा हर्ट हुआ है टर्की को। टर्की का दिल इस बात से टूट गया कि उसे FATF की ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया। वो इतना ज़्यादा नाराज़ हुआ कि उसने FATF की जो ग्रे लिस्ट है या FATF की जो क्रेडिबिलिटी है उस पर ही क्वेश्चन मार्क रेस कर दिया। टर्की और पाकिस्तान चूंकि साथी साथी हैं तो दोनों ने ही मिलकर FATF की क्रेडिबिलिटी को क्वेश्चन किया। इन तीनों देशों के अलावा यानी कि जॉर्डन, माली और टर्की, कुछ और देश हैं जो FATF की ग्रे लिस्ट में बने हुए हैं। 2000 Bahamas, Cambodia, Ethiopia, Ghana, Pakistan, Panama, Sri Lanka, Syria, Trinidad, Tobago, Tunisia और यमन। मॉरिशस और बोत्सवाना के लिए अच्छी बात है, उन्हें ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया गया है। उनके जो प्रयास हैं उसे सफिशिएंट माना गया है टेरर फाइनेंसिंग को रोकने को लेकर। अब समझते हैं कि FATF है क्या। ये एक इंटर गवर्नमेंटल बॉडी है, यानी कि कई सारी सरकारें एक साथ मिलकर आती हैं इस फोरम के लिए। 1989 में इसे स्टैब्लिश किया गया। मैं चाहूंगा कि आप इसे ध्यान में रखें, इसलिए नहीं क्योंकि आपको एग्जैक्टली कहीं 1989 लिखना पड़ जाएगा। कम से कम आपको लमसम पता होना चाहिए कि कब बना है। ऐसा ना लगे कि 2010 में बनाया गया या 2015 में बनाया गया। ये आइडिया होना चाहिए कि हाँ ये तो 1990 के आसपास बना है, क्योंकि यूपीएससी बहुत ब्रॉड करके क्वेश्चन पूछती है, लेटेस्ट बनाया गया ऐसा कुछ करके बोल देगी और हम कंफ्यूज हो जाएंगे। ये G7 का इनिशिएटिव है। बाद में ये G8 बन गया था रशिया को इंक्लूड करके। जब रशिया ने यूक्रेन के ऊपर हमला किया और क्रीमिया को कब्जा लिया तो फिर वापस से रशिया को बाहर कर दिया, ये फिर से G7 बन गया। ये एक पॉलिसी मेकिंग बॉडी की तरह वर्क करता है, जहां पर ये पॉलिटिकल will gather करने की कोशिश करते हैं, जो भी देश हैं उनकी लेजिस्लेटिव या रेगुलेटरी रिफॉर्म्स में प्रयास करते हैं। FATF का सेक्रेटेरिएट वहीं पर है जहां पर OECD का हेडक्वार्टर है, यानी कि पेरिस में। राइट now इसमें 37 मेंबर जुरिस्डिक्शंस हैं, जिसमें दो रीजनल ऑर्गेनाइजेशंस भी शामिल हैं।
कई सारे इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल सेंटर्स इसका हिस्सा बन जाते हैं। इसमें कुछ देश ऑब्जर्वर और एसोसिएट मेंबर का भी दर्जा रखते हैं। इनके रोल्स एंड फंक्शंस क्या हैं, ये कोशिश करते हैं। इनिशियली देखिए इनका काम यही था कि मनी लॉन्ड्रिंग को रोका जाए। फिर इन्हें ऐसा लगा कि मनी लॉन्ड्रिंग में जो पैसा मैनिपुलेट किया जाता है उसका अक्सर इस्तेमाल टेरर एक्टिविटीज़ के लिए किया जाता है। तो इन्होंने 2001 के अक्टूबर के बाद अपना मैंडेट एक्सपेंड कर दिया और उन्होंने ये कहा कि अब हम टेरर फाइनेंसिंग को कॉम्बैट करने का भी प्रयास करेंगे, रोकने की कोशिश करेंगे। 2012 में इन्होंने ये भी कहा कि अब हम वेपन ऑफ मास डिस्ट्रक्शन, जिसमें केमिकल या बायोलॉजिकल वेपन भी आ सकते हैं, उनके लिए अगर कोई फाइनेंसिंग हो रही है तो हम उसको भी काउंटर करेंगे। अब बात करते हैं इनकी दो लिस्ट के बारे में, ब्लैक लिस्ट और ग्रे लिस्ट। ये आम बोलचाल की भाषा है। FATF की ब्लैक लिस्ट को ऑफिशियली कहा जाता है high risk jurisdiction subject to a call for action, ये इसका ऑफिशियल नाम है। इन्हें नॉन कोऑपरेटिव कंट्री और टेरिटरीज भी कहा जाता है या NCCT, जो ब्लैक लिस्टेड हैं, मतलब ये टेरर फंडिंग को सपोर्ट कर रहे हैं और मनी लॉन्ड्रिंग की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं। इनके ऊपर कई तरीके के रिस्ट्रिक्शन इंपोज किए जाते हैं। दूसरी लिस्ट है ग्रे लिस्ट। इसे ऑफिशियली कहा जाता है जुरिस्डिक्शन अंडर इंक्रीज्ड मॉनिटरिंग, मतलब ये टेरर फंडिंग को सपोर्ट कर रहे हैं और आने वाले समय में यहाँ सिचुएशन और ख़राब हो सकती है, तो इन्हें हमें मॉनिटर करना होगा ताकि ऐसी एक्टिविटीज़ को रोका जा सके। अगर ये प्रयास नहीं करते हैं टेरर फंडिंग को रोकने का, तो अगला स्टेप होगा कि इन्हें ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा। हमारा next article Debrigarh wildlife sanctuary के बारे में है। उड़ीसा की सरकार ने भी प्लान किया है कि 420 परिवारों को डेबरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में जो एक गांव है वहां से डिस्प्लेस किया जाएगा, इनफैक्ट रीलोकेट किया जाएगा दूसरी जगह पे। अभी तक ये आया है न्यूज़ में कि किसी भी गांव के व्यक्ति ने आपत्ति नहीं जताई है, क्योंकि वहां पर जिस जगह इन्हें रीलोकेट किया जा रहा है वहां पर इन्हें पक्का मकान दिया जाएगा और कुछ फाइनेंशियल असिस्टेंस भी दिया जाएगा। उनके पास सड़कें होंगी, बिजली होंगी और बेसिक कम्युनिटीज़ होंगी जो वहाँ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के भीतर उन्हें नहीं मिल रही थी। तो सभी लोग रीलोकेट करने को तैयार हैं। अगर हम इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के लोकेशन की बात करें तो उड़ीसा में हीराकुंड डैम है, महानदी रिवर पे, वहीं पर ये सेंचुरी लोकेटेड है। ये इंडिया है और ये है उड़ीसा। उड़ीसा में यहाँ पर आपको बारगढ़ डिस्ट्रिक्ट मिलेगा। ये उसकी और लोकेशंस को एक्सपेंड किया गया है। तो लोकेशन आपने देख ली है। 1985 में इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का दर्जा दिया गया। इन सीटू कंजर्वेशन किया जाता है वाइल्ड लाइफ का, जंगल के भीतर उन्हें कंजर्व करने की कोशिश की जाती है। ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट यहाँ मिलेंगे, four horn antelope, Indian leopard, Indian elephant, sambar, चीतल, गौर, ये सब जीव आपको यहाँ मिल जाएंगे। कुछ और भी प्रोटेक्टेड एरियाज हैं जो उड़ीसा में ही मिलेंगे। नेशनल पार्क्स में आपको मिलेंगे भितरकनिका नेशनल पार्क और सिमलीपाल नेशनल पार्क। कई सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज मिलेंगी, जैसे कि Badrama wildlife sanctuary, Chilka, Hadgarh, Baisipalli, Kotagarh, Nandankanan, Lakhari valley और गहिरमाथा। हमारा next article innovation for you के बारे में है। Niti Aayog का जो अटल इनोवेशन मिशन है, उन्होंने एक नए डिजिटल बुक को लॉन्च किया है, नाम दिया इनोवेशन फॉर you. ये एक डिजिटल बुक है। उद्देश्य ये है कि अटल इनोवेशन मिशन के तहत जो कई सारे स्टार्टअप्स सक्सेसफुल रहे हैं उनकी स्टोरीज को लोगों तक पहुंचाना, ताकि लोग इंस्पायर हों और स्टार्टअप्स के फील्ड में आगे जाएं।
अब यहाँ पर एक बात तो बिल्कुल ध्यान में रखनी है आपको कि अटल इनोवेशन मिशन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मिशन रहा है नीति आयोग का। सिंपली आपसे ये पूछा जा सकता है। ये स्टार्टअप्स ऐसे रहे जिन्होंने नए और डिसरप्टिव या इनोवेटिव प्रोडक्ट्स तैयार किए जो कई सारी प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन के तौर पे हमारे सामने आए। जब भी आपके सामने मेंस में कोई टॉपिक आ जाए कि इनोवेशन के फील्ड में इंडिया ने क्या किया, तो अटल इनोवेशन मिशन भी अगर आपके दिमाग में आ गया तो इसके कई सारे इनिशिएटिव्स हैं। एक तो सिंपली अटल इनोवेशन मिशन ही है। 2016 में नीति आयोग ने इसे सेटअप किया। तो लमसम आपको आइडिया रहे कि हाँ, 5 साल पहले इस इनिशिएटिव को स्टार्ट किया गया ताकि इंडिया में इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप का जो कल्चर है उसे प्रमोट किया जा सके। इसी का इनिशिएटिव रहा अटल टिंकरिंग लैब। ये कुछ लैब्स हैं जिन्हें स्कूल्स में, कॉलेजेस में सेटअप किया गया। इन लैब्स में जो बच्चे पढ़ रहे हैं कॉलेज में, उनके अंदर क्यूरियोसिटी, क्रिएटिविटी और इमेजिनेशन इनकलकेट की जाएगी। वो लर्निंग एडाप्टेड, जो एडाप्टिव लर्निंग है, फिजिकल कंप्यूटिंग है, ये सब सीखेंगे। इसके अलावा है अटल इंक्यूबेशन सेंटर। इंक्यूबेशन का मतलब होता है सपोर्ट प्रोवाइड करवाना। जैसे मुर्गी अपने अंडे को इंक्यूबेट करती है, वो सारी सिचुएशन देती है जिससे अंडे में से बच्चा निकल सके। अब यहाँ पर इंक्यूबेशन सेंटर क्या काम करता है? इंक्यूबेशन सेंटर को यूनिवर्सिटीज, इंस्टीट्यूशंस या कॉर्पोरेट्स में स्टैब्लिश किया जाता है। ये जो स्टार्टअप्स हैं या इनोवेटर्स हैं उनको असिस्ट करते हैं, कुछ ऐसे कि वो अपनी इनोवेशन को आगे ले जा सकें और उसका जो फाइनेंशियल बेनिफिट है वो अवेल कर सकें। इसके अलावा इनिशिएटिव रहा Atal new India challenge. Various challenge होते हैं जिसमें स्टार्टअप्स के सामने, एंटरप्रेन्योर्स के सामने एक प्रॉब्लम रखी जाती है, वो उसका सोल्यूशन दे। अगर वो सोल्यूशन देते हैं तो उन्हें फंड किया जाता है कि वो उसे मार्केट ओरिएंटेड बना सकें। अटल कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर्स, ये इनोवेशन सेंटर्स जगह जगह पे स्टैब्लिश किए गए हैं ताकि ऐसे एरियाज जहां पर वो इंफ्रा अवेलेबल नहीं है कि हम इनोवेशन कर सकें, वो इंफ्रा दे दिया जाए इस कम्युनिटी इनोवेशन सेंटर के माध्यम से। आत्मनिर्भर भारत अराइज एन प्रोग्राम, इसके जरिए जो स्टार्टअप्स हैं या MSMEs हैं उनको रिसर्च एंड इनोवेशन के फील्ड में इनकरेज करने का प्रयास किया जा रहा है। हमारा next article India internet governance forum के बारे में है। इसके पहले कि हम इस आर्टिकल पे आगे बढ़ें, मैं आपको बताना चाहूंगा कि इंटरनेट गवर्नेंस का क्या मतलब होता है। इंटरनेट पूरी तरीके से डिसेंट्रलाइज है, कोई इंटरनेट को ओन नहीं करता, इसीलिए इंटरनेट पर एक्टिविटीज को रेगुलेट करना मुश्किल है। इंटरनेट के फील्ड में कई सारे स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि governments, internet service providers, telecom companies, civil societies यानी कि हम और आप, और कई सारे अन्य स्टेक होल्डर्स। इन सभी लोगों को मिलकर डिसाइड करना होता है कि इंटरनेट वर्क कैसे करेगा। इंटरनेट ऐसे काम करना चाहिए कि किसी के भी हित को नुकसान ना पहुंचे। उस पर जो इंटरनेट है वो फ्रिक्वेंट बना रहे, मतलब सभी लोगों को इंटरनेट की एक्सेस आसानी से मिले, अफोर्डेबल हो, इतना महंगा ना हो जाए कि कोई उसे एक्सेस ना कर पाए, डिस्क्रिमिनेशन ना हो कि कोई एक्सेस कर रहा है कोई नहीं कर रहा है, सिक्योर होना चाहिए, ऐसा नहीं कि इंटरनेट का इस्तेमाल करके किसी की प्राइवेसी को हिंडर किया जाए या उसकी लाइफ और लिबर्टी को थ्रेट में डाला जाए। इन सभी चीज़ों को कैसे इंश्योर किया जाएगा, इसके लिए सभी लोगों को मिल बैठ के बातचीत करनी पड़ती है।
इसे कहा जाता है इंटरनेट गवर्नेंस। इसके लिए एक फोरम तैयार करना पड़ता है जिस पर सभी स्टेक होल्डर्स आ सके, क्योंकि इंटरनेट रन करने की जिम्मेदारी किसी एक के पास नहीं है, कई सारे लोग मिलकर इसे मैनेज करते हैं। इसके लिए ग्लोबल लेवल पे एक प्लेटफॉर्म है, that is UN internet governance forum, UNIGF। वो इंटरनेशनल लेवल पे इंटरनेट गवर्नेंस को बेहतर करने की कोशिश करता है। इसी के मैंडेट के भीतर इंडिया में भी इंडिया इंटरनेट गवर्नेंस फोरम बनाया गया है। अभी एक इवेंट IIGF organise करवाएगा जिसमें मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ साथ NIXI, national internet exchange of India और कई सारे स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व होंगे। ये 8 से 11 नवंबर के बीच में कंडक्ट किया जाएगा। इंटरनेट गवर्नेंस फोरम एक मल्टी स्टेक होल्डर प्लेटफॉर्म है। जैसा कि आपको समझ में आ गया कि इंटरनेट के फील्ड में कई सारे स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व होते हैं। इनका मुद्दा ये होता है कि हम ऐसी पॉलिसीज बनाएं कि इंटरनेट का इस्तेमाल सही तरीके से किया जा सके, ये ओपन और इंक्लूसिव प्रोसेस हो। IGF में ग्लोबल इंटरनेट गवर्नेंस इकोसिस्टम में जो भी स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व हैं वो आ जाते हैं, government, industry, civil society, academia, जिसका मैंने पहले भी नाम लिया है। इस बार का जो थीम था that was empower India through power of internet. ये सारी बातें आपने समझी। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल जीनो ट्रांसप्लांटेशन के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट ये है कि न्यूयॉर्क के एक सर्जन ने सक्सेसफुली ट्रांसप्लांट किया एक किडनी को जो कि जेनेटिकली इंजीनियर्ड पिग से ली गई थी एक ब्रांडेड ह्यूमन में। ये कॉन्टेक्स्ट है। इसके पहले मैं आपको बता दूं कि जीनो ट्रांसप्लांटेशन का मतलब क्या होता है। जीनो ट्रांसप्लांटेशन का मतलब ये होता है कि आप किसी एक स्पीसीज के ऑर्गन को किसी दूसरे स्पीसीज में इंप्लांट कर दें। जैसे कि यहां पर एक पिग के किडनी को इंप्लांट किया गया एक ह्यूमन में, मतलब दोनों अलग अलग प्रजातियां हैं, एक प्रजाति की बॉडी पार्ट को दूसरी प्रजाति के बॉडी पार्ट में लगा दिया गया। अगर ऐसा फ्रिक्वेंटली सक्सेसफुली हो पाता है तो इसके कई सारे फायदे होंगे, क्योंकि देखिए ह्यूमन ऑर्गन मिलना इतनी आसान चीज़ नहीं होती। कोई अपनी इच्छा से अपने ऑर्गन डोनेट करे, ये सबसे सेफ तरीका होता है, नहीं तो ह्यूमन ऑर्गन के लिए कितने इलीगल ट्रैफिकिंग चलती है इसके बारे में आप अक्सर न्यूज़ में सुनते हैं। अगर हम किसी दूसरी स्पीसीज़ के ऑर्गन को ह्यूमन बॉडी में यूज़ कर पाएंगे तो हम इस समस्या से थोड़ा निजात पा सकेंगे। क्योंकि जो पिग की बॉडी का स्ट्रक्चर है वो मोर एंड लेस जो बॉडी पार्ट्स हमारे ह्यूमंस के होते हैं उनसे मिलता जुलता है और साइज भी मोर एंड लेस सेम होता है, इसीलिए एक हेल्दी पिग के ऑर्गन्स का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो जीनो ट्रांसप्लांटेशन या इसे हेटेरोलोगस ट्रांसप्लांट भी कहा जाता है, ये वही प्रोसेस है जिसमें लिविंग सेल्स, टिश्यूज या ऑर्गन्स डिफरेंट स्पीसीज के बीच में इम्प्लांट किए जाते हैं। ऐसी सेल्स या टिश्यूज या ऑर्गन्स को जीनोग्राफ्ट या जीनो ट्रांसप्लांट कहा जाता है। ऑब्जर्वेशन में ये पाया गया कि किडनी ट्रांसप्लांट के बाद काफ़ी बढ़िया काम कर रही थी और उसने लार्ज अमाउंट में यूरिन का प्रोडक्शन किया। अगर ये लॉन्ग रन में सक्सेसफुल रहता है तो इसके ज़रिए जो लाइफ थ्रेटनिंग डिसीज़ हैं जिसमें एक व्यक्ति के ऑर्गन को ट्रांसप्लांट करना होता है, मेडिकल के फील्ड में इसमें काफ़ी सहूलियत आ जाएगी। हमारा next article double dip La Nina के बारे में है।
इस टॉपिक को OnlyIAS में ज्योग्राफी ऑप्शनल की क्लासेस लेती हैं संतोष मैम, वो कवर करेंगी। आगे आप वो जो एक्सप्लेनेशन दे रही हैं उसे ध्यान से समझिए।
National Oceanic and Atmospheric Administration ने डिक्लेयर करा है कि ला नीना फिर से डेवलप हुआ है। ला नीना क्या होता है? La Nina El Nino southern oscillation cycle का एक पार्ट होता है। अल नीनो सदर्न ऑक्सिलेशन क्या होता है? ये पैसिफिक ओशन के अंदर एक पर्टिकुलर सर्कुलेशन है। कहाँ पे होता है ये? जनरली ट्रॉपिक्स के अंदर होता है। यहाँ पे क्या होता है, ये अगर मेरा पैसिफिक ओशन है, this is my eastern and this is my western zone. अब ईस्टर्न पैसिफिक ओशन यहाँ पे पेरुवियन करंट या फिर हम्बोल्ट करंट के इन्फ्लुएंस के अंदर कंपैरेटिवली कोल्ड रहता है। इस कोल्ड की वजह से साउथ अमेरिका के आसपास यहाँ पे हाई प्रेशर एरिया जनरेट रहता है। वेर एज मेरा जो वेस्टर्न पैसिफिक ओशन है, ऑस्ट्रेलिया के पास वाला एरिया, यहाँ पे मेरा कंपैरेटिवली वार्म ओशन करंट रहता है, जिसकी वजह से यहाँ पे वार्म कंडीशंस डेवलप होती हैं। इस वार्म कंडीशन का मतलब क्या है कि यहाँ पे लो प्रेशर एरिया क्रिएट होगा। इसका मतलब क्या है कि सी सरफेस टेम्परेचर हाई रहेगा, यहाँ पे इवोपरेशन ज़्यादा होगा, यहाँ से इसका मतलब हुआ कंडेंसेशन होगा और यहाँ पे मेरी बारिश होगी। इसका मतलब एटमॉस्फेरिक इनस्टेबिलिटी क्रिएट होगा। Now this is a normal condition. अब अगर इसी में कुछ भी छेड़छाड़ होती है तो मेरी अल नीनो या ला नीना की डेवलपमेंट होती है। सबसे पहले अल नीनो को देखते हैं। अगर ये कंडीशन रिवर्स हो जाती है, ओके, अगर ये कंडीशन रिवर्स हो जाती है, which means जहाँ पे लो प्रेशर था वहाँ पे अगर हाई प्रेशर एरिया क्रिएट हो गया और जहाँ पे हाई प्रेशर था वहाँ पे अगर लो प्रेशर एरिया क्रिएट हो जाता है, इसका मतलब है मेरी वॉकर सर्कुलेशन, मेरी जो वॉकर सेल थी वो रिवर्स हो गई है। अब ऑस्ट्रेलिया के पास में high pressure area, which means atmospheric stability create होगी और यहाँ पे किसी भी तरह का क्लाउड फॉर्मेशन नहीं होगा, बारिश नहीं होगी, यहाँ पे ड्राउट कंडीशंस हो जाती हैं। वेयर is south America, जहाँ पे नॉर्मली हाई प्रेशर एरिया था, यहाँ पे ये वार्म ओशन करंट रिप्लेस कर देगा। किसको रिप्लेस कर देगा? जो पेरुवियन मेरी हम्बोल्ट कोल्ड करंट थी इसको। इसकी वजह से यहाँ पे लो प्रेशर एरिया डेवलप होगा, which means कि क्लाउड फॉर्मेशन होगा, कंडेंसेशन होगा और बारिश होगी। ये तो हो गई सेकेंड कंडीशन। थर्ड कंडीशन के अंदर क्या होता है, न्यूट्रल कंडीशन इंटेंसिफाई हो जाती है। इसका मतलब वार्म से वार्मर हो जाएगा और कोल्ड से कोल्डर हो जाएगा। ओके, इसको क्या होता है अभी हम डिटेल में देखेंगे। तो इस तरीके से अल नीनो सदर्न ऑक्सिलेशन एक पूरा एक साइकिल चलता है। न्यूट्रल कंडीशन आएगी, अल नीनो कंडीशन आएगा, न्यूट्रल कंडीशन आएगी, ला नीना कंडीशन आएगा, इस तरीके से पूरा एक साइकिल चलता है। लेकिन इस बार क्या हुआ है कि मेरा ला नीना के बाद में न्यूट्रल कंडीशन आया और उसके बाद में फिर से मेरा ला नीना डेवलप हो गया है। और इसी को ये जो back to back La Nina development हुआ है, इसी को हम बोलते हैं डबल डिप ला नीना। ठीक है, ला नीना क्या होता है? एक वेदर पैटर्न है। कहाँ पे? पैसिफिक ओशन में। इसमें होता क्या है, आप एक बार हम जस्ट सी this ट्रेड विंड के जब ट्रेड विंड स्ट्रॉन्ग हो जाती है तो इनके इन्फ्लुएंस के अंदर ये जो मेरा पेरुवियन या हम्बोल्ट कोल्ड करंट है ये वेस्टर्न डायरेक्शन के अंदर और भी ज़्यादा इंटेंसिफाइड होके आता है। इसका मतलब क्या हुआ कि कोल्ड कोल्डर हो गया और ऑस्ट्रेलिया के आसपास वाला एरिया वार्म से वार्मर हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे सी सरफेस टेम्परेचर और भी ज़्यादा हाई हो गया है। इसकी वजह से क्या होगा, ज़्यादा क्लाउड फॉर्मेशन होगा, ज़्यादा कंडेंसेशन होगा और मेरा ज़्यादा बारिश होगी यहाँ पे। So this is a condition of my La Nina, this is what La Nina is. और अल नीनो क्या हो जाएगा, इसका बिल्कुल ऑपोजिट हो जाएगा। तो La Nina and El Nino almost हमारा ये जो ऑक्सीलेशन होता है पैसिफिक ओशन के अंदर सी सरफेस टेम्परेचर का, ये होता है। इंडिया के लिए फेवरेबल कंडीशंस कौन सी होती है कि जब हमारा ला नीना डेवलप होता है तो इसका मतलब क्या हुआ कि ऑस्ट्रेलिया के आसपास अच्छा खासा लो प्रेशर एरिया क्रिएट रहेगा। So this low pressure area brings a lot of rain into the India. लेकिन जब हमारा अल नीनो चल रहा होता है तो ये El Nino is not a good news for India. El Nino के अंदर इंडिया के अंदर जो मानसूनल विंड्स हैं वो काफ़ी वीक हो जाती है और बारिश काफ़ी कम होती है।
अब हम रिविजन कर लेते हैं। पहला स्टेटमेंट है जीनो ट्रांसप्लांटेशन। ये प्रोसेस है जिसमें हम लिविंग सेल, टिश्यूज या ऑर्गन्स ट्रांसप्लांट करते हैं डिफरेंट स्पीसीज में। That's true. La Nina, इससे इंडिया में हैवी ड्रॉट आता है, ये गलत है, इससे इंडिया में हैवी रेनफॉल होती है। Financial action task force, UN के चार्टर के अकॉर्डिंग इसे स्टैब्लिश किया गया और ये यूएन का मेन ऑर्गन है, गलत है, ये G7 का इनिशिएटिव रहा। डेब्रीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उड़ीसा में है, that's true. Innovation for you ये एक डिजिटल बुक है, ministry of science and tech ने लॉन्च किया है, गलत है, ये नीति आयोग का इनिशिएटिव है, तो ये भी गलत हो गया। आज का ये सेशन हम यहीं पर समाप्त करेंगे। सेशन की PDF आपको OnlyIAS के TELEGRAM Channel पर मिल जाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद।